हेलो गाईज आज आप लोगों को एक बिंगॉली ट्रेडिशनल मेकोवर ट्यूटेरियल करके दिखाते हैं तो चलिए ज़्यादा देरी नहीं करके शुरू करते हैं मेकोवर के पहले मॉस्ट्रेजर लगा के रखें तो सबसे पहले मेबलीन के फाउंडेशन एप्लाइ करेंगे आई ब्रोज एन आई मेकप के लिए तो चलिए उसको लगा लेते हैं करते हैं उसको सेट करने के लिए मेबलीन फेस पाउडर यूज़ करेंगे अभी आईब्रूस बनाने के लिए आईब्रूस पाउडर लगा लेंगे एंड आईब्रूस को अच्छे सेट कर लेंगे अभी आईशाडो के लिए पहले भुड़ा ब्यूटी के पैलेट यूज़ करते है आईशाडो को पर्फिक बनाने के लिए दोनों आईश के कॉर्णर में सेलोटिब लगा लेंगे अच्छे से उसके बाद आईशाडो को अच्छे से प्लेंड कर लेंगे अभी आईश में बेस बनाने के लिए फिर से फाउंडेशन यूज़ करेंगे दोनों आईश में उसके बाद मॉर्फी आईशाडो पैलेट लगाएंगे मॉर्फी आईशाडो पैलेट से कलर लेके जो बेस था उसको कम्प्लिट कर लेंगे और फिर से हुड़ा ब्यूटी आईशाडो पैलेट यूज़ करेंगे अभी हाइलाइट पैलेट से दोनों आईश को हाइलाइट कर लेंगे यह हम आईश के लिए मैक यूज़ करेंगे आप चाहे तो कुछ भी यूज़ कर सकते हैं आईश इसको अच्छे से लगा लेंगे अभी एलेट टीन का आई लाइनर यूज़ करेंगे देन मैक को मशकारा यूज़ किया है पिलो टीप को रिमूव कर लेंगे और ध्यान रखेंगे की मेक अप समझ ना हो जाए और अफ्टर टेट औरेंज करेक्टर यूज़ करेंगे जहां जहां डर्क सर्केल एंडर्क स्पॉट हो फिर आल अवर फेस में और नेक में मेबलीन फाउंडेशन लगा लेंगे और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे उसके बाद मेबलीन कॉम्पेक्ट लेके पाउंडेशन को सेट कर लेंगे अभी कंटूर करने के लिए हुडा ब्यूटी कंटूरिंग पैलेट यूज़ करेंगे और अच्छे से कंटूर कर लेंगे झाल, उसके लेंगे पैलेशन क कर लेंगे झाल झाल अभी हाइलाइट करने के लिए स्विच ब्यूटी का हाइलाइटर यूज करेंगे थोड़ा सा सेटिंग पाउडर लेके पूरा मेकप को फिर सेट कर लेंगे उसके बाद फिर से आईशाडो लेके अंडर आईज में लगा लेंगे एंड बाकी जो डस्ट है उसको रिमूव कर लेंगे लिप्स्टिक के लिए रेट कलर का हुड़ा ब्यूटी यूज करें अभी जितना और्नोमेंट है सब पहन लेंगे अजय हूचा पाल बाद करेंगे प्रड़ पैर रहे थां उतर चाना । एंड लस्ट में एक रेड बिंदी लगा के मेकप कम्लिट करेंगे इस तानिय विश्चर मेरा लुप जो आप लोग देख रहें यह मेक ओवर मेरा दीदी ने किया है हाई इस इस बीप मलबिश्चर तो अगर यह लूप अच्छा नगा तो प्लिज कमेंट कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आप यह मेक ओवर के लिए या कुछ भी म